नमस्कार, गुड मॉर्निंग। मैं yadu yadav आप सभी का rhy academy पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और मैंने आपको पिछली क्लास में भिन्न के बारे में बहुत कुछ बातें बता दी थी। आज चलिए हम लोग उसी भिन्न के प्रकार के विषय में पढ़ते हैं। अच्छा, भिन्न में आपको क्या-क्या पढ़ा दिया था, एक बार मैं थोड़ा आपको रिकॉल करके बताता हूँ कि भिन्नों के अगर आप प्रकार की बात कर रहे हैं, भिन्नों के प्रकार, देखिए भिन्नों के प्रकार में मैंने आपको सबसे पहले पढ़ा दिया था समभिन्न, राइट, क्या होती हैं। <clears throat> दूसरा आपको पढ़ा दिया था हमने विषम भिन्न, ठीक है भैया। और तीसरा आपको पढ़ा दिया था यहाँ पर मिश्र भिन्न। <clears throat> क्या पढ़ा दिया था? मिश्र भिन्न, रुचित। इतनी चीज पहले पढ़ा चुके हैं, ठीक है भैया। अच्छा, इनके अलग-अलग नाम भी होते हैं और भी इनके नाम हमने आपको बताए थे, वो भी आपको याद होने चाहिए। जैसे समभिन्नों के नाम में अगर आप देखें तो इसे उचित भिन्न भी कहा जाता है और इसे पूर्ण भिन्न भी कहा जाता है। और विषम भिन्न को अनुचित भिन्न कहा जाता है और साथ में अपूर्ण भिन्न भी कहा जाता है। मिश्र भिन्न जो होती है वो आपकी मिक्स्ड फ्रैक्शन होती है, इसके बारे में मैंने आपको बताया था, ठीक है। इसे संयुक्त भिन्न भी कहते हैं मिश्र भिन्न को। तो ये सारी बातें हम लोग कल डिस्कस कर चुके हैं। आज के लिए नया क्या है वो आप देखें। हम लोग देखते हैं 4 नंबर फ्रैक्शन को। इसमें आती है इकाई भिन्न। देखिए भिन्न चैप्टर पढ़ने के लिए आपको इनके प्रकारों को पढ़ना पड़ेगा, जिससे आप भली बात समझ सकें कि इस भिन्न को बोलते क्या हैं, समझते क्या हैं, उसके बारे में क्या समझें, है ना। जरूरी है इन चीज़ों को समझना। तो एक होता है इकाई भिन्न, इसे इंग्लिश में बोलते हैं unit fraction. क्या बोलते हैं भैया? Unit fraction. देखिए इस तरह से F R A C T I O N, unit fraction. देखिए इकाई भिन्न का मतलब वेरी इजी है। <clears throat> इकाई भिन्न का मतलब है जब अंश एक हो जाए, अंश बराबर एक हो, समझ पा रहे हैं भैया? अंश अगर एक है और हर में चाहे आप कुछ भी लिख दें जो आपकी इच्छा हो, इकाई भिन्न बन जाती है। जैसे बच्चों <coughs> जैसे आपको बताएँ, आपने लिखा वन अपॉन टू, तो ऊपर अंश में देखें अंश कितना है, एक है तो इकाई भिन्न हो गई। ऐसे वन अपॉन थ्री अंश में एक है, इकाई भिन्न है। One upon seven, one upon eleven, one upon one hundred two, one upon twenty five, ऐसे ही वन अपॉन ट्वेंटी, मतलब कुछ भी आप कर सकते हैं। कहने का मतलब इसके लिए कंडीशन ये है, शर्त ये है कि जो अंश है वो एक होना चाहिए। जैसे वन अपॉन टू है, कोई पूछे ये इकाई भिन्न है या नहीं, तो आप बता सकते हैं सर ये इकाई भिन्न है। ऐसे ही वन अपॉन थ्री मतलब ये इकाई भिन्न है या नहीं है, आप समझ सकते हैं सर ये इकाई भिन्न है। इसी तरह से सारी भिन्नें जो लिखी गई हैं वो इकाई भिन्न है। वेरी सिंपल। उसके बाद नेक्स्ट हम लोग समझते हैं भैया <clears throat> फोर नंबर टाइप इकाई भिन्न के बाद में आपको हम बताएँ, जैसे एक होता है जटिल भिन्न, इसका नाम देखिए क्या है, जटिल भिन्न। क्या होता है जटिल भिन्न, इसको समझना है। और इसी को बोलते हैं यौगिक भिन्न। एक था सयुंक्त भिन्न, सयुंक्त भिन्न किसे बोलते थे, मिश्र भिन्न को। बच्चों ये बात ध्यान रखना आप, ठीक है। ये मैं कल आपको पढ़ा भी चुका हूँ, बहुत सारी बातें इसमें बताई थी आपको मैंने, जो मैंने पिछला क्लास दिया था उसको आप पढ़ लें तो आपको समझ आ जाएगा बेहतर ढंग से कि मिश्र भिन्न है सयुंक्त भिन्न है क्या होती हैं। तो ये दो नाम होते हैं इसके, लेकिन यौगिक भिन्न नाम होता है जटिल भिन्न का, ठीक है भैया, इस तरह से। और बेटा इंग्लिश में इसे बोलते हैं complex fraction, C O M P L E X complex fraction, F R A C T I O N S fractions, ठीक है। डुगू देखो इसे क्या बोलते हैं, जटिल भिन्न, और इसे क्या बोलते हैं, यौगिक भिन्न। बोल के दिखा देना जरा, बोल के दिखाओ, जटिल भिन्न और इसे बोलते हैं यौगिक भिन्न। इन दोनों का मतलब एक ही होता है। तो क्या होता है ये, देखिए आपको बहुत ही सरल शब्दों में बताएँ कि जब कभी भी आपके सामने कभी सिचुएशन इस तरह से बन जाए, किस तरह से भैया, कि भिन्न बटे भिन्न हो जाए। क्या बोला मैंने भैया, भिन्न के बटा में भिन्न हो जाए, मतलब अपॉन में भिन्न, ऊपर भी भिन्न और नीचे भी भिन्न। अच्छा, भिन्न होने के लिए आपको मालूम है फ्रैक्शन होने के लिए क्या होता है, अंश बटा हर होना चाहिए, ऊपर अंश नीचे हर। तो अंश बटा हर यहां पर होना चाहिए, फिर बटा की लाइन, फिर भिन्न होना चाहिए। भिन्न का मतलब अंश बटा हर, तो अंश बटा हर, अंश बटा हर, ये चार बार स्टेप ऐसे करके लिख के आएगी। जैसे बच्चों क्या कहना चाहते हैं, एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझना बेटा कि यौगिक भिन्न बोलते कैसे हैं। रुचित, तुम्हें ये चीज मालूम थी, समझना। जैसे देखो हम बताएं, जैसे टू अपॉन थ्री ये एक भिन्न हो गई है ना। अब इसके भी अपॉन में, इसके भी बटा में एक नई भिन्न और आ जाएगी। जैसे भैया मान लो यहाँ पे लिख दिया वन अपॉन, मान लीजिए सिक्स लिख दिया आपने, कुछ भी लिख सकते हैं, संख्याओं से कोई दिक्कत नहीं है, बस इतना समझना है कि भिन्न बटा भिन्न होना चाहिए। तो ऊपर देखो दो बटा तीन, ये एक भिन्न हो गई, और फिर ये बटा की लाइन, फिर एक नई भिन्न आपको अलग से मिल गई। तो भिन्न बटा भिन्न, दो भिन्न ऊपर नीचे मिल गई। तो यही जो एक आपने लंबी चौड़ी सी भिन्न देखी है, ये जो मतलब अंश बटा हर, अंश बटा हर ये आ रहा है, यही आपकी यौगिक भिन्न हो गई। क्या हो गई भैया? यौगिक भिन्न। यौगिक भिन्न का मतलब जटिल भिन्न हो गई, ठीक है। अच्छा, इसी तरह से हम आपको यहां पर बताते हैं कि जैसे ये लिखा है फाइव अपॉन थ्री, ये एक भिन्न है, एक नई भिन्न और लिख दें जैसे वन अपॉन थ्री, तो ये भी क्या हो गई, एक जटिल भिन्न हो गई, ठीक है। इसी तरह से आपको स्टूडेंट हम बताएं, आप कुछ भी लिख सकते हैं भिन्नों में। जैसे मान लीजिए वन अपॉन सेवन लिखा, ये क्या है, एक भिन्न है। भाई जटिल भिन्न का मतलब क्या है, भिन्न बटा भिन्न, मतलब दो भिन्न ऊपर नीचे होना चाहिए। तो मैंने एक भिन्न यहां पर लिख दी। अब एक भिन्न आप और लिख दें, जैसे कोई भी भिन्न लिख दें जो आपकी इच्छा हो। जैसे मैंने यहां पे लिख दिया टू अपॉन यहां पर नाइन, इस तरह से, ठीक है भैया। अब बस ये समझें ये क्या है, आपकी जटिल भिन्न या इसे बोलते हैं यौगिक भिन्न। ओके, तो बच्चों आप समझ चुके होंगे कि जटिल भिन्न क्या होती है, यौगिक भिन्न क्या होती है। तो बच्चों मैं आपको ये भी बता दूं यहाँ साथ में कि जटिल भिन्न को हल कैसे किया जाता है, यौगिक भिन्न को हल कैसे किया जाता है, वो भी आप समझ लें यहाँ पर। जैसे अगर कोई कहे कि इस भिन्न को हल करके दिखा दो तो कैसे करेंगे, तो हमेशा याद रखना बच्चों, अंश बटा हर, अंश बटा हर, इसमें एक दो तीन चार, इसमें चार संख्याएं हैं, चार संख्याएं हैं। तो चार संख्याओं का मतलब ये होता है कि जो चौथी संख्या होती है, जो चौथी संख्या होती है वो सबसे ऊपर पहुंच जाती है। हमेशा याद रखना, हल करने का नियम होता है कि चौथी संख्या सबसे ऊपर पहुंचती है और तीसरी संख्या जो होती है वो दूसरे के साथ पहुंचती है। ये नियम होता है, इसको याद रखना है। जो सबसे नीचे वाली संख्या है, नीचे वाली संख्या से मतलब आपको याद रखना है जो चौथी संख्या है, कौन सी संख्या भैया, चौथी संख्या, ये सबसे जाएगी ऊपर और तीसरी जाएगी दूसरे के साथ। जैसे जाने का मतलब क्या है बच्चों, समझना, बराबर का चिन्ह लगा दिया, ठीक है। जब छह ऊपर जाएगा दो के साथ तो गुणा करेगा, छह दूनी बारह हो गया, बटा की लाइन। अब तीसरा कहां जाएगा, दूसरे के साथ, एक का गुणा तीन में करो बच्चों, एक का गुणा तीन में करो तो तीन ही तो रह जाएगा यहाँ पे, तो बारह बटा तीन आंसर हो गया। लेकिन बच्चों अगर आंसर यहाँ पे छोड़ दें तो आंसर ये भी सही है, लेकिन आपको मैंने एक बात बताई थी कि भिन्नों को हमेशा सरलतम रूप में लिखा जाता है, जितना ज्यादा हल हो सके उसे हल करके लिखना चाहिए, काट के लिखना चाहिए, छोटा करके लिखना चाहिए। तो बच्चों ये सभी बच्चे समझ पा रहे होंगे कि अगर इस बारह बटे तीन भिन्न को हल किया जाए तो इसे अभी हल कर सकते हैं। जैसे तीन का भाग तीन में दो, तीन एकम तीन, और इसी तीन का भाग बारह में दें, तिचौक बारह, तो ऊपर कितना बचा चार और बटा में कितना बचा एक। बच्चों एक का भाग अगर चार में देंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चार का चार ही बना रहेगा। तो कुल मिला के इस भिन्न को जब आप हल करेंगे तो फाइनल में आंसर कितना आ गया भैया? फोर आ गया, मतलब चार आ गया। समझ पा रहे होंगे। इसी तरह से इसे देखें बच्चों, आपको बताया था चौथी भिन्न कहाँ जाती है? पहले के साथ। तीसरी भिन्न कहाँ जाती है भैया? दूसरे के साथ। इसे हल करें, तिपचे पंद्रह बटा की लाइन, एक तिया तीन हो गया, इसे हल कर लें, इसे काट दें, तिपचे पंद्रह, तो बच्चों आंसर आ जाएगा फाइव। कितना आ जाएगा? फाइव। बच्चों इसे हल कर लें, चौथी संख्या कहाँ जाती है भैया? पहले के साथ, और तीसरी संख्या कहाँ जाती है? दूसरे के साथ। इसे हल करें तो नौ एकन नौ हो गया, और दो का गुणा कहाँ होगा? सात में, क्योंकि तीसरी संख्या दूसरे के साथ हमेशा जाती है, नियम होता है बच्चों ये, तो दो सत्ते चौदह हो जाएगा। क्या बच्चों इसे और ज्यादा हल कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। ऐसी कोई संख्या नहीं आपको मिलेगी बच्चों जो नौ को भी काट दे और चौदह को भी काट दे, एक साथ काट दे, ऐसा हो नहीं सकता है। तो इसका सरलतम रूप क्या हो गया? इसे हल करने पे आंसर कितना आएगा? नौ बटा चौदह आएगा। तो बच्चों ये आपने देखा कि पहले यौगिक भिन्न क्या होती है और फिर यौगिक भिन्नों को हल कैसे किया जाता है वो भी आपने सीखा। लेकिन इसके अलावा बच्चों मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं जो वेरी इंपॉर्टेंट है। जैसे यहां पे चार चार चीजें आपको दिखाई तो पड़ी, यहाँ पे चार चार चीजें आपको दिखाई तो पड़ी, लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है बच्चों कि चार चीजें दिखाई नहीं पड़ती हैं। कैसे, मैं क्या कहना चाहता हूं उस बात को आप समझ लें। मैं इसे यहां पर रफ करता हूं बच्चों, जैसे इसे मैं रफ करता हूं फिर मैं कुछ और बात यहां पर बताऊं आपको। <clears throat> देखिए इसे लिख लिया होगा आई होप. ये उदाहरण में ही मैं आपको थोड़ा बताऊंगा यहां पर, जैसे बच्चों समझना। ये तीसरा उदाहरण था, चौथा उदाहरण आप यहां पर देख लें। देखें बच्चों, ये जैसे मैं आपको बता रहे थे, हम एग्जाम्पल्स में बता रहे थे, ये वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है बच्चों, समझना इन बातों को। ये चौथा एग्जाम्पल चल रहा था। जैसे आपको मालूम था कि जटिल भिन्न का मतलब है भिन्न बटा भिन्न होना चाहिए। अगर मान लीजिए आपके सामने मैंने किया दो बटा तीन, कोष्टक में बंद, राइट, एक बटा का लाइन लगा दिया, ये भिन्न हो गई। अब एक नई भिन्न लिखें। अच्छा, इस बात को समझने से पहले एक बात समझना बच्चों प्लीज, यहां पर समझना आपके। जैसे मैंने लिखा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, मतलब कुछ भी लिख लो, तेरह चौदह हजार अट्ठाईस अट्ठासी नवासी निन्यानवे, कुछ भी लिख लें।
बच्चों देखो, इनके बटा में एक ऑटोमेटिक हम कर सकते हैं, आप ध्यान दो जरा, क्योंकि एक का जब भाग करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ता है। यहाँ, यहाँ ना करके मैं दूसरी तरह से लिखूं जैसे कि आप समझ पाए हमारी बात को। बच्चों इसको मैं लिख सकता हूं एक बटा एक, इसे दो बटा एक लिख सकता हूं, क्योंकि जब एक का आप तीन में भाग करेंगे कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, तीन का तीन ही रह जाएगा। तो कहने का मतलब जितनी भी संख्याएँ दुनिया में आप जानते हैं सबके बटा में एक, बटा में एक, मतलब हर में एक, हर में एक ऑटोमेटिक लिख सकते हैं, क्योंकि एक का भाग करेंगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बच्चों ऐसे ही इसको लिख सकते हैं चार बटा एक, इसे पांच बटा एक, छह बटा एक, सात बटा एक, आठ बटा एक, नौ बटा एक, ठीक है, इसे दस बटा एक, इसे ग्यारह बटा एक, इसे बारह बटा एक लिख सकते हैं। मतलब जितनी भी संख्याएँ सबके बटे में अगर एक लिख दें तो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो जो भी आप संख्याएँ जानते हैं, मतलब वन टू थ्री जानते हैं, वो सबके सब भिन्न बोली जा सकती हैं, क्योंकि भिन्न होने का मतलब क्या होता है, अंश बटा हर। बच्चों देखो इस एक में एक बटा एक लिख सकते हैं, तो इसका मतलब एक क्या है, भिन्न है, दो क्या है, भिन्न है, तीन क्या है, भिन्न है। मतलब जो भी संख्याएँ हैं उनको आप भिन्न भी कह सकते हैं। जो गिनती आप जानते हैं उन्हें अगर भिन्न कहना चाहें तो भिन्न भी आप कह सकते हैं। बच्चों जब ये चीज आपको क्लियर होगी तो यहां पे जो हम समझाना चाहते हैं वो बात आप अच्छे से समझ सकते हो। जैसे समझना बच्चों, हम लोग समझ रहे थे कि जटिल भिन्न क्या होती है, और जटिल भिन्न का नियम होता है भिन्न बटा भिन्न। एक भिन्न हो गई है, दूसरी भिन्न लिखनी है। मान लीजिए किसी ने केवल पांच लिखा, क्या ये जटिल भिन्न है? देखो बच्चों, अगर मान लीजिए किसी ने लिखा तीन, ठीक है भैया, तीन लिखा, कोष्टक में बंद कर दिया, और यहां पर लिख दिया दो बटा नौ, इस तरह से दो बटा नौ लिख दिया। तो अब आप पहले इस भिन्न को देखो और ये सोचो क्या ये जटिल भिन्न है। अच्छा, जटिल भिन्न होने का मतलब चार चीजें होना चाहिए था, अंश बटा हर, एक भिन्न हो गई, फिर बटा की लाइन अंश बटा हर, मतलब भिन्न बटे भिन्न, तो अंश बटा हर, अंश बटा हर अगर हो जाता है तो जटिल भिन्न होती है। लेकिन यहां पर तो बच्चों दो बटा तीन ये, ये अंश बटा हर हो गया, लेकिन यहां तो अंश बटा हर नहीं है। देखो ये भिन्न क्या है, कोष्टक के अंदर है और पूरी कंप्लीट भिन्न है, दो बटा तीन, इसमें तो अंश बटा हर हो गया। अच्छा बच्चों यहां पे गौर करो, जो, जो यहां बटा में ये पांच लिखा है, इसे हम क्या लिख सकते हैं, पांच को लिख सकते हैं पांच बटा एक। तो कहने का मतलब मैं इसे पांच बटा एक कर सकता हूं समझने के लिए, आपको समझाने के लिए। कितना कर सकता हूं बच्चों, पांच बटा एक। अगर इसे कोई हल करने को कहे तो वेरी इजी, आपको मालूम है भैया, ये देखो एक दो तीन चार, चार चीजें हो गई, तो चौथी चीज कहाँ जाती है, पहली के पास, तीसरी कहाँ जाती है, दूसरे के पास। इसे हल कर लो भैया, एक गुणा दो में करो दो होगा, पांच गुणा तीन में करो पंद्रह होगा, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, दो बटा पंद्रह। तो ये कोई आवश्यक नहीं है, कोई जरूरी नहीं है कि जटिल भिन्न में चार चीजें ही मिलें। बच्चों कभी-कभी क्या होता है कि जटिल भिन्न में तीन चीजें भी आपको मिल सकती हैं, जैसे तीन चीजें अभी आपको मिली थी, लेकिन आपको यह समझना होगा कि जब यार ऊपर पूरी भिन्न बन चुकी है तो नीचे ही तो भिन्न बनना बाकी है, तो इसके तो बटा में एक लिख सकते हैं। क्यों लिख सकते हैं भैया, अभी आपको समझाया हमने। तो इस तरह से आपने देखा कि यार चार चीजें मिल गई, और जब चार चीजें मिल गई इसका मतलब वो जटिल भिन्न है, और जटिल भिन्न को हल करने का तरीका क्या होता है वो अभी आपको हमने बताया। समझ पा रहे होंगे भैया, ठीक है। इसे देखो बच्चों, जैसे यहां पे केवल कोष्टक के अंदर थ्री लिखा है और एक बटा की लाइन है, और ये कंप्लीट भिन्न यहां पर लिख दी है, एक कंप्लीट भिन्न आपके सामने लिखी है दो बटा नौ। डुग्गू कितना लिखा है भैया, दो बटा नौ। बोलना बेटा जरा, दो बटा नौ। अच्छा देखो ये जो भिन्न है वो कंप्लीट है, इसे तो अंश और हर कोई प्रॉब्लम है नहीं। हमारे सामने यहां पे दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं भैया। इस तीन का मतलब है, मैं जानता हूं तीन बटा एक, तो बटा में एक कर दें, क्योंकि भैया एक का भाग तीन में करोगे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। देखो बच्चों एक दो तीन चार, चार चीजें मिल गई, इसका मतलब क्या है, ये आपकी जटिल भिन्न है, और जटिल भिन्न को हल करने का तरीका, चौथी चीज पहली के पास जाएगी भैया, नौ तियो सत्ताईस, तीसरी चीज कहां जाएगी, दूसरे के साथ, दो एकन दो, लीजिए आपका आंसर हो गया। समझ पाए? तो कहने का बच्चों मेरा मतलब ये है कि वैसे तो जटिल भिन्न में चार चीजें मिलती हैं, मतलब अंश बटा हर, और फिर बटा की लाइन होगी, फिर मिलेगा अंश बटा हर। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि तीन संख्याएं भी मिल जाती हैं, तब भी आपको समझ के चलना है कि वहां पर भी जटिल भिन्न है। जैसे बच्चों अभी तो मैंने आपको पूरा करके दिखाया, आपने समझा होगा, लेकिन अब मैं एग्जाम्पल्स लिख रहा हूं, उनमें तीन संख्याएं ही लिखूंगा और आप महसूस करना, समझना कि वास्तव में ये जटिल भिन्न है। जैसे बच्चों समझना, यहां पर लिखा है टू अपॉन नाइन, ये कंप्लीट एक भिन्न है, और यहां पे लिख दिया मान लीजिए आपके सामने सेवन, ठीक। इसी तरह से सात बटा ग्यारह ये कंप्लीट है, और यहां पे लिख दिया मान लीजिए पंद्रह, ये भी जटिल भिन्न है। और एक आपके सामने हम लिख रहे हैं बच्चों जैसे एक, और यहाँ पे लिख रहे हैं दो बटा मान लीजिए यहाँ पर तेरह, कोष्टक के अंदर बंद। तो बच्चों ये कंप्लीट है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे तीन संख्याएं हैं, यहाँ पर भी तीन है, यहाँ पर भी तीन है, तो ये जो भी आप देख रहे हैं भिन्न है, ये आपकी जटिल भिन्न है, यौगिक भिन्न है। ठीक है बच्चों, उम्मीद करते हैं आप लोगों ने हमारी बात को समझा होगा, और नहीं समझ में आता है, अगर कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में जाएं और उस प्रॉब्लम को बताएं। नेक्स्ट क्लास में मैं आपको निश्चित रूप से बताऊंगा। तब के लिए अपना ध्यान रखें और अच्छे से पढ़ाई करते रहें। Thank you.